Hello everyone, welcome to this channel. In this video, we are going to read chapter number first, The Tinny Teacher from Class 7 and the book's name is An Alien Hat. तो चले पढ़ते हैं, यह second part हम पढ़ रहे हैं, first part हम पढ़ चुके हैं. The queen is the mother of the entire population of the colony. जो चीर्टियों की कोलोनी होती है, उस में जितनी भी जनसंख्या चीर्टियों की होती है, उस पूरी जनसंख्या की मा माना जाता है राणी चीर्टियों को. It lives for about 15 years और यह 15 साल तक जिन्दा रहती है. It has a pair of wings, इसके दो पंक होते हैं, but bites them off after its wedding flight. लेकिन wedding flight से मतलब यहापर जब वो नर चीर्टियों से मिलने के लिए जाती है, उस दोरान वो अपनी जो पंक हैं उनको जाड़ देती है, उसके बाद. This flight takes place on a hot summer day और यह जो meeting होती है नर चीर्टियों से इसकी वो गर्मियों के दिन में होती है. गर्मियों होती है जिस दिन उस दिन. The queen leaves the nest, जो queen चीर्टियों होती है, वो अपने nest को छोड़ देती है, मतलब जिस ant hill में वो रहती है, उसको छोड़ देती है and goes out to meet a male ant. और बाहर जाती है male ant से मिलने के लिए और drawn high up in the air, drawn से मतलब जो नर चीर्टियों होती है उसको बोलती है और हवा में काफी height पर. On its return to earth, और जब ये वापिस आती है धर्ती पर, it gets rid of its wings, तो ये अपने पंकों से छुटकारा पा लेती है, मतलब तोड़ देती है उन पंकों को and then does nothing but lay eggs और उसके बाद क्या करती है, ये कुछ नहीं करती, सिर्फ अंडे देती है, कौन? और रानी चीटी, eggs, hatch and grubs come out और उसके बाद जो अंडे होते हैं इसके अंदर से जो grubs होते हैं वो बाहर निकलते हैं, grubs कहते हैं लार्वा को, soldiers guard them और जो सैनी चीटी होती हैं वो इनकी देखभाल करती हैं, workers feed and clean them, जो worker चीटियां होती हैं वो इनको खाना खिलाते हैं और इ हवा के लिए, exercise कराने के लिए और धूब दिलाने के लिए, two or three weeks later, grubs become cocoon और तीन या चार हफते बाद जो grub होता है, जो larva होता है, वो cocoon में तबदिल हो जाता है, and lie without food or activity for three weeks more, और बिना किसी काम किये, बिना किसी खाने के, वो तीन हफते तक और रहता है, then the cocoon break and perfect ends appear, और जो cocoons होते हैं, वो तूट जाते हैं, और उसके अंदर से चीटियां बाहर निकलती है, now it's time for teaching and training, और अब इन चीटियों की बारी होती है, सिखाने की और training देने की, new ends, learn the duties from old ends as worker, जो नई चीटियां निकलती है न, cocoon से, वो अपने जो कर्तवे होते हैं, सारे वो पुरानी चीटियों से, यह सैनिक चीटियों से, सीखती हैं, सोल्जर चीटियों से, और जो काम करने वाली चीटियां होती हैं, उन से worker चीटियां, और जो builders चीटियां होती हैं, जो cleaners चीटियां होती हैं, इन सब से वो सारे काम सारे करतावे अपने सीखती हैं, जो नई चीटियां हो यह अपना ट्रेडिन इनकी पूरी हो जाती है ठीक है और फिर यह बाहर जाती है संसार में बड़े से संसार में अपना काम करने के लिए जैसे कि बाकी चीटिया जाती है An end hill is a home not only for ants एक end hill जो होता है वो घर होता है सिर्फ चीटियों कहीं नहीं but also for some other creatures उसके अलावा जो बाकी चोटे जीव होते हैं जिनमें beetles आते हैं lesser breeds of ants और greenfly आती है मीटर्स से मतलब होता है भ्रंग या जिसे हम भावरा कहा देते हैं लेसर ब्रेट्स ओफ एंट्स मतलब जो चीटियों की प्रजाती कम मिलती है वो और ग्रीन फ्लाइ भी एक तरीके की मक्ही होती है अब यह जो चीटिया होती है वो इन एलियन क्रियेचर्स को मतलब अजनभी जो जीव होते हैं उनको अपने नेस्ट में क्यों रहने देती हैं क्यों अपने घर में रहने देती हैं इसके कुछ कारण है कुछ जो यह जो एलियन क्रियेचर्स होते हैं वो कुछ श्मेल अच्छी छोड़ते हैं जिससे कि इन चीटियों को अच्छा लगता है अधर गिव स्वीट जूस कुछ चीटियां जो होती हैं वो स्वीट जूस यानि कि कुछ रस वगर अप्रदान करती हैं और कुछ चीटियां सिर्फ पैट होती हैं जो कि इसी तरह से उनके साथ खेलती हैं जैसे कि जो बिल्ली और जो डॉगी होते हैं वो इसी लिए यह बाकी क्रियेचर्स को चीटियां अपने घर में रहने देती हैं proceed जो आपने एंटियां के टॉगी अपने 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 अपना के तятся से यह सिखाती हैं इनको they milk it just as we milk the cow और इसी तरीके से ये रस निकालती है इससे जैसे कि हम लोग गाय से दूद्ध निकालते हैं have humans turned as much as ants have अब क्या जो मनुश्य है वो इतना सीखते हैं जितना की जो चीटियां है वो महनत करती हैं वो इतना सीखती हैं perhaps they have, शायद हाँ सीखते हैं but they haven't put their learning to good use लेकिन जो भी वो सीखते हैं उसका अच्छे से इस्तेमाल वो इतना नहीं करते जितना की जो चीटियां है वो करती हैं they may still learn a few things from the tinny teacher और जो human beings है, जो इंसान है वो इन छोटी-छोटी चीटियों से यानि कि छोटी अध्यापिकाओं से बहुत सी चीज़े सीख सकती हैं hard work, sense of duty and discipline, cleanliness, care of the young ones and above all यानि कि महनत करना, अपने करतवे को समझना, अनुशाशन में रहना, साफ सफाई रखना और छोटे बचों की देख भाल करना, ये बाकिसारी चीज़े और साथ ही साथ, a firm loyalty to the land where they live, एक loyalty में रहना भी सीखती है उस संसार में या उस जगह पर, जिस जगह पर वो एक साथ रहती है उनके प्रति अपने सभी करतवियों को वो समझती है, वफादारी से रहती है, आपस में नहीं जगड़ती तो that was your chapter, यहाँ पर यह complete हो जाता है, I hope कि आपको यह समझा गया होगा अब हम विलेंगे next topic में, next chapter के साथ Till then, bye, take care, have a nice day